लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले संजू में इस दमदार रोल को रिजेक कर चुके हैं आमिर खान वजह जानकार आपको होगी हैरानी इन दिनों बलिवूर्ट के गलियारों में सिर्फ राज कुमार हिरानी की फिल्म संजू के ही चर्चे हो रहे हैं पूरे देश पर रनबीर कपूर की इस फिल्म का बुखार सचाया हुआ है ये फिल्म आज रिलीज हो गई है फिल्म में संजे दत्त के जीवन से जुड़े अच्छे बुरे पहलूओं को बड़े परदे पर उतार अगया है रिलीज से पहले ही इस फिल्म को ब्लॉक बस्टर करार दिया जा चुका है रनबीर के अलावा इस फिल्म में कई दमदार किरदार है ऐसा ही एक किरदार फिल्म में परेश रावल का है परेश इस फिल्म में संजे दत के पिता यानी सुनील दत का किरदार निभा रहे हैं लेकिन क्या आपको पता है कि परेश से पहले ये ओफर बलेवुड के एक खान को ओफर हुआ था आमिर थे सुनील दत के रोल के लिए पहली पसंद संजे दत और सुनील दत ने ज्यादा बनती तो नहीं थी लेकिन वे शुनील भी थे जुन्होंने संजे को हर मुश्किल से निकाला फिल्म में सुनील दत का किरदार बहुत आहम होने वाला है राजकुमार हिरानी और आमिर बहुत अच्छे दोस्त है हिरानी ने सुनील दत्त के रोल के लिए आमिर से बात की थी आमिर के मना करने के बाद ये रोल प्रेश्रावल को आफर किया गया और उन्होंने इसे स्विकार लिया इसलिए रिजेक की थी फिल्म एक इंटर्व्यू के दौरान राजकुमार हिरानी ने बताया कि आमिर मेरे सबसे अच्छे दोस्त है और मैं जब भी कोई स्क्रिप्ट तयार करता हूँ तो उनके पास जरूर जाता हूँ हिरानी ने बताया कि जब मैंने संजू फिल्म की कहानी आमिर को सुनाई तो उन्हें स्क्रिप्ट काफी पसंद आई थी और आमिर ने खुद मुझ से कहा था कि मैं भी फिल्म में कुछ करूँ क्या हिरानी ने आमिर को सुनील दत्त का रोल ओफर किया लेकिन आमिर ने साफ मन कर दिया आमिर ने ये रोल इसलिए रिजेट गिया किल्म की वास उस वक्त फिम दंगल में एक पिताब का रोल कर चुके थे इसलिए एक पिताब का रोल फिर से करना उन्हें सही नहीं लगा आज रिलीज हो रही है फिल्म संजु आज सिनेमा घरों में रिलीज हो गई है इस फिल्म में रणबीर के अलावा मनीशा को एराला, अनुश्का शर्मा, सोनम कपूर, परेश रावल, करिश मातना जैसी बड़े सितारे भी काम कर रहे है सभी का मानना है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर धमाल मचा देगी क्या आप इस फिल्म को लेकर उत्साहित है? पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें